नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम बात करेंगे BALKRISHNA INDUSTRIES के बारे में। ये बहुत ही बड़ी off the road tyre company है जो कि टायर मैन्युफैक्चर करती है। इसका क्वार्टरली रिजल्ट रिसेंटली आया हुआ है। हम इसका क्वार्टरली रिजल्ट एनालिसिस करेंगे, stock का एनालिसिस भी करेंगे, देखेंगे ये stock short term investment के लिए अच्छा है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा है, अगर अच्छा है तो कौन से लेवल पे इस पे इन्वेस्ट करना है और कितने टाइम फ्रेम के लिए इन्वेस्ट करना है। लेकिन वीडियो में आगे जाने से पहले मैं फिर से आपको याद दिला दूँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। इसी के साथ चलते हैं वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देख ज़्यादा जानते हैं BALKRISHNA INDUSTRIES के बारे में। रिजल्ट का हाईलाइट देखिए क्या आया हुआ है। एनुअल बेसिस पे वॉल्यूम में डिक्लाइन देखा गया है 4.5% का और ये गिर के हो गया है two lakhs one thousand seven sixty metric tons. तो मैं ये आपको हाईलाइट भी करके दिखा दूं। यहाँ पे देखिए वॉल्यूम में काफी फोर पर फोर फाइव फाइव परसेंट का गिरावट देखने को मिला है और ये क्या है मैं आपको ये डिटेल में एक्सप्लेन भी करूंगा। टोटल रेवेन्यू में देखिए डिक्रीज देखने को मिला है 7.7% का, जो कि हुआ है four eight one one crore, four thousand eight hundred and eleven crore. E B I T D A में देखा गया है 2.4% का डिक्रीज और ये आया है 1271 करोड़। E B I T D A मतलब earning before interest tax and depreciations. Net profit में देखिए 24% का इंक्रीज देखने को मिला है और ये हुआ है 960 करोड़। ऑपरेटिंग मार्जिन में भी काफी इंप्रूवमेंट देखने को मिला है और ये 25% से 26.4% हुआ है। क्वार्टरली बेसिस पे देखिए वॉल्यूम फिर से डिक्लाइन हुआ है 4.5% और यह है क्वार्टरली बेसिस में भी देखिए वॉल्यूम में डिक्रीज देखने को मिला है four point four पर सेवन परसेंट का डिक्रीज देखने को मिला है और यह आया हुआ है 57,966 मैट्रिक टन। इसके हम कंपैरिजन भी करेंगे। क्वार्टरली बेसिस पे टोटल रेवेन्यू में इंक्रीज देखने को मिला है 1.2% का, जो कि बना है 1372 करोड़। EBITDA में भी डिक्रीज इंक्रीज देखने को मिला है 19% का क्वार्टरली बेसिस पे, जो बना है 384 करोड़ रुपीस। नेट प्रॉफिट में भी इंक्रीज देखने को मिला है 42% का और ये आया हुआ है 265 करोड़ रुपीस पे। ऑपरेटिंग मार्जिन में भी इंप्रूवमेंट देखने को मिला है और ये हुआ है 28% फ्रॉम 23.7% को। तो चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं। हाईलाइट देखिए, हाईलाइट में आया हुआ है सेल्स के वॉल्यूम में इंक्रीज देखने को मिला है 201.706 मैट्रिक टन हुआ है एफ वाई ट्वेंटी के लिए।
और बस पिछले क्वार्टर में ही 57,966 मैट्रिक टन का सेल्स वॉल्यूम आया हुआ है लास्ट क्वार्टर ऑफ 2020 में। रेवेन्यू में देखिए 4894 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू आया हुआ है एफ वाई ट्वेंटी में और इससे बस 1389 करोड़ का रेवेन्यू आया हुआ है लास्ट क्वार्टर ऑफ 2020 में। ईबीआईटीडीए में जैसे मैंने बोला है 1381 करोड़ 2020 के लिए आया हुआ है और इसमें मार्जिन का परसेंटेज देखिए 28.2% है, जिनमें से 407 करोड़ का ईबीआईटीडीए आया हुआ है बस लास्ट क्वार्टर में और इसमें मार्जिन देखिए 29.3% है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में भी बढ़ोतरी देखने को मिला है, 945 करोड़ है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स FY20 में और पिछले क्वार्टर में ही 257 करोड़ का प्रॉफिट आया हुआ है 2020 में। और ये सब हाईलाइट देखिए कोरोना वायरस के चलते जो लॉकडाउन डिक्लेयर करा हुआ करा गया था, लॉकडाउन मार्च के महीने में आखिर के 7 दिन पूरे के पूरे सब कुछ बंद थे, उसके अलावा भी ये सारे रिजल्ट आए हुए हैं, तो ये इसका हाईलाइट है। यहाँ पे देखिए सेल्स हाईलाइट दिखा दूं, एफ वाई सिक्सटीन में one forty eight two forty four metric ton था, जो कि एफ वाई सेवनटीन में बढ़ के one seventy two four ninety one four nineteen metric ton हुआ, जो फिर से बढ़ के एफ वाई एटीन में one ninety nine two hundred thirteen metric ton बना, जो एफ वाई नाइनटीन में बढ़ के two eleven two sixty one metric ton बना। और एफ वाई ट्वेंटी में देखिए लॉकडाउन के चलते भी ये ऑलमोस्ट फ्लैट है, ज़्यादा इसमें वेरिएशन देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ पे देखिए लॉकडाउन का इम्पैक्ट हाईलाइट किया गया है। लास्ट मार्च के क्वार्टर में लास्ट 7 दिन पूरा का पूरा शटडाउन हो चुका था इंडिया में, उसके चलते उसके बावजूद भी देखिए सेल्स ऑलमोस्ट फ्लैट है two zero one seven sixty metric ton के ऊपर। तो अगर ये लॉकडाउन नहीं होता तो शायद सेल्स में और थोड़ी बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है, जो कि नीचे यहाँ पे हाईलाइट किया गया है। बिजनेस मॉडल देखिए, बिजनेस मॉडल कंपनी का बहुत अच्छा है, लॉन्ग टर्म डेप्ट फ्री कंपनी है, यहाँ पे हाईलाइट करके रखा गया है, लॉन्ग टर्म डेप्ट फ्री कंपनी है। डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट पोर्टफोलियो, मल्टीपल प्रोडक्ट बनाते हैं जो स्प्रेड अक्रॉस है, एग्रीकल्चर में है, एग्रीकल्चर में इनके प्रेजेंस है, इंडस्ट्रियल सेगमेंट में प्रेजेंस है, कंस्ट्रक्शन में प्रेजेंस है एंड माइनिंग टायर्स में भी प्रेजेंस है। इन्होंने हाल ही में अपना कार्बन, कार्बन ब्लैक के लिए खुद का प्लांट लगाया हुआ है। मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कार्बन ब्लैक क्या है, लेकिन आपके नॉलेज के लिए कार्बन ब्लैक एक बहुत ही जरूरी रॉ मटेरियल है टायर बनाने के लिए और इन्होंने रिसेंटली इसका खुद का प्लांट रखा हुआ है, तो इससे इनको फायदा भी होगा। कैपेक्स रेडी है, जितने इतने जो कैपिटल एक्सपेंडिचर इन लोग ने लगाया हुआ था वो ऑलमोस्ट खत्म होने के ऊपर है और वो सारे प्लांट्स अभी रनिंग कंडीशन में है।
देखते हैं मैनेजमेंट क्या करिए। मैनेजमेंट ने देखिए यह बोला है कि फरवरी 2020 में इनको ये, इनको लग रहा था कि ये 200 मैट्रिक 200,000 मैट्रिक टन का सेल्स वॉल्यूम क्रॉस कर लेंगे एफ वाई ट्वेंटी में, लेकिन वो ऑलमोस्ट क्रॉस करने के कगार पर थे, लेकिन तब भी इंडिया में लॉकडाउन डिक्लेयर कर दिया गया और लॉकडाउन के चलते, लॉकडाउन होने के बावजूद भी इनका सेल्स वॉल्यूम देखिए 201,760 मैट्रिक टन हुआ, जो कि इनके आंकड़ों के आसपास है। और ये मैं बोल रहा हूँ लॉकडाउन के चलते, मतलब 7 दिन जो मार्च के महीने में कंप्लीट लॉकडाउन डिक्लेयर किया गया उसके चलते भी ये अपना सेल्स का वॉल्यूम पूरा कर पाए। जैसे ही एक्टिविटी, मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी में फिर से ऊपर जाने की ओर बढ़ा, जैसे ही मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी में एक्टिविटी देखने को मिली जो कि सेकेंड हाफ ऑफ अप्रैल में हुआ, तब से देखिए धीरे धीरे इनका प्रोडक्शन और इनका एक्टिविटी भी बढ़ रहा है और धीरे धीरे नॉर्मल सी वापस आ रही है। सारे के सारे इनके मैन्युफैक्चरिंग प्लांट में अभी धीरे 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 एक्टिविटी वापस शुरू होने लगी है। अगर सब कुछ सही रहा तो मैनेजमेंट के हिसाब से परफॉर्मेंस एफ वाई ट्वेंटी वन का भी बहुत ही सिमिलर रहेगा जो कि एफ वाई ट्वेंटी में देखा गया और इससे अच्छा भी हो सकता है, ये मैनेजमेंट का कहना है। चलिए देखते हैं ग्रोथ प्लान के ही ऊपर ग्रोथ प्लान का क्या है। इनका ग्रोथ प्लान देखिए, कार्बन प्लांट मैंने जो आपको बोला बहुत ही जरूरी रॉ मटेरियल है इनके इंडस्ट्री के लिए, इनके प्लांट्स के लिए। कार्बन प्लांट, कार्बन ब्लैक जो है, तो इन्होंने खुद का कार्बन ब्लैक का प्लांट लगाया हुआ है, जो इसका प्रोजेक्ट फुली कमीशन है। इसका फेज वन प्रोजेक्ट कमीशन किया गया Q two F Y twenty में, मतलब second quarter of F Y twenty में इसका ये, इनका ये प्लांट कमीशन किया गया है। फेज टू का कैपेसिटी और भी अच्छा है, देखिए, जिसके eight eighty thousand metric ton per annum है, जो कि कमीशन किया गया 12 मार्च 2020 को। तो टोटल कैपेसिटी इनका अभी बन गया है one forty thousand metric ton per annum और ये बस कार्बन ब्लैक का ही, ये बहुत ही जरूरी रॉ मटेरियल है दोस्त टायर बनाने के लिए, और जिसको ये कंपनी खुद, खुद से अपने आप बनाना चाहती है। और देखिए वलूच वाली जो प्लांट है उसका भी रिप्लेसमेंट बन गया है, तो नई वाली प्लांट जो फुली इंटीग्रेटेड है, कॉम्प्लेक्स फुली इंटीग्रेटेड फैसिलिटी है, जिसमें इन्होंने लगभग 500 करोड़ का इन्वेस्टमेंट करा हुआ था, तो वो पूरा का पूरा तैयार है और ये पुराने प्लांट को रिप्लेस करने के लिए रेडी है और इससे इनका प्रोडक्टिविटी में भी बहुत सुधार आएगा। भुज प्लांट का देखिए, भुज प्लांट के बारे में मैं आपको बताता हूँ। भुज प्लांट में देखिए बहुत ही बढ़िया ओटीआर टायर्स बनाने के लिए इन लोग ने इन्वेस्ट किया हुआ है, जिससे इनको 5000 मैट्रिक टन पर एनम का एडिशनल वेयर हाउस का कैपेबिलिटी मिलेगा और मिक्सिंग प्लांट में जो भुज का है उसके भी कैपेबिलिटी बनेगा। टोटल कैपेक्स इसका है 500 करोड़। इन्होंने 500 करोड़ इसमें इन्वेस्ट करा हुआ है भुज प्लांट का कैपेसिटी बढ़ाने के लिए और यहाँ पे बड़े बड़े स्टील रेडियल ओटीआर टायर्स बनाने के लिए। और यहाँ पे इन्होंने वेयर हाउस भी अपना बनाया हुआ है और ये ऑलमोस्ट खत्म होने के ऊपर है। कैपेक्स प्रोग्राम देखिए कंपनी का कैपेक्स प्रोग्राम पूरा का पूरा ट्रैक के ऊपर है, लेकिन ये कोविड नाइन्टीन के चलते कंप्लीशन में कुछ प्रोजेक्ट कंप्लीशन में कुछ देरी हो सकती है, लेकिन मैनेजमेंट का पूरा दावा है कि ये अपना टारगेट पूरा करने में सफल रहेंगे। तो अभी देख लेते हैं, ये तो हम बात कर गए BALKRISHNA INDUSTRIES के बारे में, इसका क्वार्टरली एनालिसिस कर गए। तो अभी चलिए देखते हैं इसका एक बार मार्केट वैल्यूएशन देख लेते हैं और देख लेते हैं इसका प्राइस रेंज क्या है और stock कौन से प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। तो चलिए इनका क्वार्टरली रिजल्ट एक बार देख लेते हैं, जो क्यू फोर का रिजल्ट है उसके ऊपर थोड़ा नजर डालते हैं। यहाँ पे देखिए रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में काफी अच्छा देखने को मिला है। यहाँ पे देखिए one thirty seven, one three seven two point two seven crore का है, जो कि पिछले साल में था, पिछले 2019 में था 52,099, जबकि ये अब बन गया है 48,1124। टोटल इनकम में देखिए ईयरली बेसिस में थोड़े सी बढ़ोतरी देखने को मिली है, जो 2019 में था 54,2816, तब 2020 में बन गया 50,6202। और क्वार्टरली बेसिस में भी देखिए पिछले साल के सेम क्वार्टर में था ये 139,670, जबकि इस साल के इसी क्वार्टर में है 143,776। एक्सपेंसेस भी एक बार देख लेते हैं। टोटल एक्सपेंस में देखिए, टोटल एक्सपेंस में थोड़ा कमी देखने को मिला है। पिछले साल जो था 42,5162 था, अभी इस साल में हुआ है 39,22,000 करोड़। ये सारे नंबर लैक्स में, लेकिन आपको मैं करोड़ में कन्वर्ट करके बता रहा हूँ। तो ये एक्सपेंस में कमी कैसे आई, अगर आप ध्यान डाल-, डालेंगे पहली वाली लाइन पे कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड, इसमें देखिए कमी देखने को मिली है। पिछले साल जो थी twenty four, twenty four hundred forty crore point nine seven crore थी, इस साल वो बनके twenty hundred and twenty three point two one crore. तो इसमें कम से कम 450 करोड़ का इनका सेविंग्स हुआ है और इस सेविंग्स का इफेक्ट भी यहाँ पे देखने को मिला है टोटल एक्सपेंसेस में। बाकी एक्सपेंस देखिए, एम्प्लॉय एक्सपेंस बेनिफिट्स में भी इनको इंक्रीज देखने को मिला है, जो आप देख सकते हो।
Twenty nine ninety one thousand crore से लेके thirty two eighty six, thirty two hundred eighty six point three crore तक गया हुआ है। डिप्रिसिएशन में देखिए, डिप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन एक्सपेंसेस में भी इनको ऑलमोस्ट फ्लैट है, जो कि eleven sixty four fifty nine था, ये बन के आया हुआ है thousand seventy two sixty one. तो ये हम बात करेंगे एक्सपेंसेस के बारे में। तो चलिए चलते हैं नीचे और देखते हैं और क्या है। यहाँ पे देखिए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स मैं आपको दिखा दूं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। प्रॉफिट फॉर द पीरियड यहाँ पे देखिए seven seven three six five था, ये नंबर लैक्स में है, इस साल बन गए nine five nine six five. इसी के चलते अच्छा खासा इनको प्रॉफिट देखने को मिला है। क्वार्टरली बेसिस पे भी देख सकते हो, जो ये eighteen, eighteen thousand five ninety four, five ninety four, four thousand lakhs था, अब ये बन गया है twenty six thousand four seventy two thousand lakhs. Total comprehensive income after tax यहाँ पे देख सकते हो, पिछले साल में ये seventy four five zero six था, अब ये बन गया eighty six seven thirty three. Similarly quarterly basis पे जब twenty one thousand five sixty two था, इस साल बन गया twenty two thousand three eighty seven. और नीचे आके मैं आप, आपको और कुछ चीजें हाईलाइट करके दिखाना चाहता हूँ। देखिए इनका जो है, इनका अच्छा खासा बेनिफिट हुआ है एक्सचेंज रेट के चलते, जो कि इन्होंने नीचे हाईलाइट करके रखा हुआ है। तो मैं वो भी आपको दिखा दूं। एक्सचेंज रेट के चलते देखिए यहाँ पे पिछले साल इनको 12,800 लाख का फायदा हुआ था, जो ये बन गया इस साल 13,134। तो यहाँ पे मैं आपको हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ, ये एक्सचेंज रेट के गिरावट के चलते इनको ये प्रॉफिट देखने को मिला हुआ है। Exchange difference gain on loss, तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। तो ये फायदा भी इन लोग को एक्सचेंज रेट के चलते इन लोग को फायदा हुआ, क्योंकि इनका बहुत सारा मार्केट है यूएस में, यूके में और यूरोप में, नॉर्थ अमेरिका में इनका काफी मार्केट, तो उन, उससे इसको काफी अच्छा फायदा हुआ है। ये तो हम बात करेंगे क्यू फोर रिजल्ट के बारे में। तो अभी चलते हैं और देखते हैं अगर आपको इस stock में इन्वेस्ट करना है तो इस stock का फ्यूचर क्या है, हमें क्या लगता है ये stock फ्यूचर में ग्रो करेगा नहीं करेगा, कंपनी का पर्सपेक्टिव क्या है, वो भी जाके एक बार देख लेते हैं। तो चलिए हम वापस लेके फिर से आपको यहाँ पे आ गए हैं। हम यहाँ पे बताएंगे आपको क्या करना है, कंपनी का फ्यूचर पर्सपेक्टिव क्या है। जो कंपनी ने जैसे बोला, देखिए कोविड नाइन्टीन के चलते पूरा लॉकडाउन शटडाउन हो गया मार्च के लास्ट के कुछ हफ्तों के लिए, जिससे इनको जीरो सेल्स का जिन, जिससे इस, इनका सेल्स ऑलमोस्ट ज़ीरो हो गया, जो कि यहाँ पे हाईलाइट किया गया, रिजल्टेड इन ज़ीरो सेल्स। जो मार्च के साथ आखिर के सात आठ दिन में इनका सेल्स कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन शटडाउन के चलते। लेकिन कंपनी ने अभी उस, उस पीरियड से धीरे धीरे रिकवरी करना शुरू कर दिया है और उनका, इनका मैन्युफैक्चरिंग का जो ऑपरेशन है या लॉजिस्टिक का ऑपरेशन है या जो एक्सपोर्ट का बिजनेस है वो धीरे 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 पिक कर रहा है और ये धीरे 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 अप्रैल सेकेंड हाफ से धीरे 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 ओपन हो रहा है। तो इकोनॉमी ओपन होते के साथ इनके टायर्स में भी डिमांड अच्छे खासे देखने को मिल सकते हैं और इससे इनका कंपनी को भी फायदा हो सकता है। इसका देखिए कैपिटल एक्सपेंडिचर इस साल का टारगेटेड कैपिटल एक्सपेंडिचर कम है, फाइव, ओनली 500 करोड़ है, जो कि पिछले साल था 700 करोड़ 2020 के लिए। तो इससे देखिए कैपिटल एक्सपेंडिचर जब कम हो जाएगा तो इससे भी इनका कैश फ्लो में बढ़ोतरी देखने को मिल सकता है। मैनेजमेंट के हिसाब से फ्लैट पूरा रेवेन्यू ग्रोथ गाइडेंस पूरा फ्लैट है अगले साल के लिए, लेकिन कैश फ्लो में इनको बढ़ोतरी देखने को मिल सकता है और ये लॉन्ग, इनका long term growth perspective almost similar है और बहुत ही स्ट्रांग है। कंपनी और भी टारगेट कर रही है, जो मैंने आपको पहले बोला इनका नॉर्थ अमेरिका में बहुत ही अच्छा खासा प्रेजेंस है और ये इनका नॉर्थ अमेरिका का प्रेजेंस और भी बढ़ाना चाहते हैं, यूरोप का प्रेजेंस और भी बढ़ाना चाहते हैं इंडिया से सप्लाई मंगा के। तो इंडिया में इनका मैन्युफैक्चरिंग बेस है, तो ये इंडिया से एक्सपोर्ट करके नॉर्थ अमेरिका में और यूरोप में अपना मार्केट शेयर बढ़ाना चाहते हैं। तो इसका भी पॉजिटिव इम्पैक्ट कंपनी में देखने को मिल सकता है अगर नॉर्थ अमेरिका ने इन्होंने सक्सेसफुली मार्केट कैप्चर किया तो। कंपनी का टारगेट है 100% यूटिलाइजेशन, जो भुज का नया प्लांट बना हुआ है अगले कुछ साल में इसका 100% यूटिलाइजेशन करने के लिए 100% यूटिलाइजेशन होगा तो ज़्यादा टायर्स मैन्युफैक्चर किए जाएंगे और उससे इनको एक्सपोर्ट या फिर डोमेस्टिक मार्केट में बेचने के लिए भी बहुत फायदा होगा। तो इसका भी पॉजिटिव इफेक्ट देखने को अभी तक बाकी है। कंपनी अभी इंडियन मार्केट में अपना स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए अच्छी खासी जोर लगे हुई है। इंडियन मार्केट में अपना जो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल से और जो भी आ, जिस कंपनी के साथ जिनके साथ ये डिस्ट्रीब्यूशन का काम करते हैं और इंडियन मार्केट में अपना शेयर बढ़ाने के लिए ये बहुत कोशिश कर रही है। वैल्यूएशन, वैल्यूएशन के बारे में बता दूं आपको, वैल्यूएशन के हिसाब से कंपनी का वैल्यूएशन थोड़ा सा रिच लग रहा है क्योंकि 25.4 टाइम्स एफ वाई 2020 का अर्निंग पर शेयर के हिसाब से अभी, और इनका जो सी ए जी आर है वो बस 5% है। देखिए कम्युलेटिव ग्रोथ रेवेन्यू जो है, कम्युलेटिव एग्रीगेट ग्रोथ रेवेन्यू वो बस 5% है फॉर 2020।
एफ वाई ट्वेंटी से ट्वेंटी टू के अंदर। तो इसके साथ इसका टारगेट प्राइस रेंज भी चेंज हो जाता है थाउजेंड एट्टी से इलेवन हंड्रेड ट्वेंटी टू, जो कि twenty two times of F Y twenty twenty का अर्निंग पर शेयर के हिसाब से है। तो इसके हिसाब से इसका टारगेट भी थोड़ा चेंज हो जाता है। तो अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हो तो मैं ये आपको लिख के भी यहाँ पे दिखा देता हूँ। अगर आप यहाँ पे शॉर्ट टर्म इन्वेस्ट, अगर आप long term investor, long term investor हो तो आप वेट कर सकते हो शेयर को कम होने के लिए, क्योंकि शेयर का आइडियल प्राइस रेंज होगा थाउजेंड एट्टी से लेके इलेवन ट्वेंटी तक। ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए है और आप Share Price में थोड़ा करेक्शन के लिए वेट कर सकते हो। अभी शेयर आज के हिसाब, आज के दिन से शेयर ट्रेड कर रहा है, आज के दिन शेयर ट्रेड कर रहा है ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी फाइव के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो आप इसमें कुछ करेक्शन के लिए वेट कर सकते हो। जैसे ही शेयर का प्राइस आए थाउजेंड एट्टी से थाउजेंड इलेवन हंड्रेड ट्वेंटी के आसपास, तब आप इस पर एंटर कर सकते हो। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट हो तो आप इस पर पैसा लगा सकते हो और ये आपका ट्रेडिंग रेंज आएगा। अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हो तो उसके लिए थोड़ा सा वेट कीजिए। हम इसका टेक्निकल एनालिसिस करेंगे, चार्ट एनालिसिस करेंगे और हम दूसरा वीडियो बनाएंगे जिसमें हम आपको बताएंगे शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट कब करना है, कौन से रेंज में करना है और कौन से रेंज में आपको एग्जिट लेना है। तो उसके लिए हम आप हम दूसरा वीडियो बनाएंगे। अगर आपको दूसरा वीडियो देखना है तो कमेंट बॉक्स में जरूर डालिए। इसी के साथ हम ये वीडियो समाप्त करना चाहते हैं, लेकिन वीडियो समाप्त करने से पहले मैं फिर से आपको याद दिला दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।